दाश्यक बिंद नमस्कार एपी टॉक टायम को यो नया स्वाइतिक अद्धायमा हर्दीक स्वागत्ष मुह राज सर्मा आज स्वणिबार इला वगाच स्वुणकला मां मिशशकरेर नेपाली वांग मे का विविन पक्षय पातार आयाममा केंदरीत त्रहर लेखक स्रस्था सर्जक संग संभाद गारने गर्शूं। सनिवियार संगे आजा दुयोटा विशे संदर भश्टा। नेपाली माध्यमिक कालीन साहित्यका एक जना अग्रज एक जना मुर्धन्ने स्रस्था। मोतिराम भट्ठकु जन्म जयन्ती, एकसे संताउन्नों जन्म जयन्ती, नेपाली साहित्यलाई बिराट बनावनको लागी, नेपाली साहित्यलाई विश्तार गरनको लागी मोतिराम भट्ठकु भुमिका, निकेई महत्तो पुण अचा, उन्हाता मोतिराम भट्ठ बनने वित खंड़काब्यों तेसे गरी अन्य फूटकर कविता नार्टक साहित्यका बिविद आयाम मां उनको लेखनी ससकता शा आजा हमी मोतिराम बार्टलाई समझीने शों मोतिराम बार्टले नेपाली साहित्यमा पुरायको योगदान को चर्शा गने शों तीस पर्षको उमेरमा उनले नेपाली साहितलाई यती बल्योगरी उठाए फरसरूप आजाहमी ले उनलाई एकी साबले सदाकाल सम्मा समझी रहने शों राजाहमी उनके समझना को सेरो फिरो मा रहने शों राजा अरको युटा मतपून संदरवा पने शा कुछिया उसी बाभुको मुखेने दिन यो पवित्र पावन पुनित दीनमा संफून पिता प्रती हार्देक नमन गर्न चान्शों हामरो पुर्भीय दर्शनले माता पितार गुरुलाई देवता समान माने गोशा पित्री देवु भाव आज पिता प्रती स्रदा सम्मान प्रत गर्दे यो दिवस पनी मनाई देशा रसंगई मोतिराम बट्रकू समझनामा नेपाल मात्र नभई बिश्व मारो एका नेपाली हरु माज बिविन्न कारिकम हरु पनी उन्देशन आयो जो ना उन्देशन आज आम यही शेरो फेरेमार अन्ने छो उर मोतिराम बट्रकू जिवन ब्रित किलाउनको लागिया आजामी संग उन्दोंछ प्राध्यापक डॉक्टर कृष्णहरी बराल उन्देशन पनी नेपाली साहित्यमा बहु आयामिक बेक्तित्व का दनी उन्दोंछ कभी गितकार यव साहित्यकार विशाले वहाँ चाहि पॉर्ध्यापन रध तिर्वन बिश्रु विद्याले मां 30 पर्ष प्राध्यापन गरिशकन भय का डॉक्र किष्णहरी बराल का बाउन और्टा किरती प्रकासेच चन्दि गौहिर साहितिक समाल उसुन आनि यो बिद्याले तो हैता आपनी नेपाली साइथ्यक मा देरेई बिदा मा उत्तिके दरुगरी कलम चलाउने स्रस्टाव मोंच गजल सिद्धान्त मा विद्यावारी दी तेसेले आमें मोतिराम बटलाई समझे देशू शाग शेया औलाई मोतिराम रचाव समझे देनमा थनर दो मोतिराम नीच अर्च गजल से कडिसे दिन आपनी लाधन्त मा विद्यावरी नेपाली साइथ्यले नई एकिसावले पिता आज दौर दो समझे दीन मोतिराम बटलाई समझे दीन 30 वर्षा को उमेर मां उनले नेपाली साइटे मां एती देरी दिनसर के जशला आजा में ले समझी रहे का सम्झा यो कासरी सम्भव उनको जीवन चर्याद उनको तीस वर्षा को कारे कालाई अथा तीस वर्षा को समय कासरी उनले लेखन शुरुगरे अथा अध्यन तियो विलाको अध्यन कासरी भाहे इसको संक्षेप मां पहिलो कुरा चाहिंता अब बास्तम मां मतिराम भट्टको जीवन एकदमाई आमिले चीवन अनुकरण गरनेके योग्या चा तो संसार मां धरी साहित्यकारारू गुद् माली साहित्या मां एक उन एक उन लागशा अब खासमा उननाई से 23 मां जन मिले अब मतिराम भट्टको जीवन थेरे कामगर्ण मां चाहिं उनको फैमिली ब्याग्राउंड यो हिंदू दर्शन मां यो हिंदू अध्यात्मे कुस मां चाहिं बनारस्लाइवरा महत पुड़ा मां इस्थलमाने तृर्थमाने योटा जो अपकार न्य islands । पुड़ा ने पुरा एक उंदू भट्टको जीवन साहिं मतिराम भट्टको जीवनाराभ़ा अफारसी भाषा अतंता लोगप्रिय किसम भाषा थियो भाषा थियो भारत मा घरे अगारी देखेने मतिरां भट्रा जानु बन्ना अगारी नाउ दसोन शताफ़ी अरबीर भारसी ले भारतीय भुहिम माँचे ब्यापारी कुर्पमांचे प्रभापन पारेको थियो पच्छीतागर हिंदी भासामा अरभी र फारशी को 25% सब दारू मिशहा, उर्दु उर्दु बायो तो अईले पूनी कातिले उर्दु लाई, हिंदी भासा काई भासिका मान्चन, कातिल मेल पृलिस्टी कल चारण बेगले भासा माननी पर चलन पूनी पंधिस्तान को राश् बने ने लिदाशके लेखने चलन चलती है बहरत में थीयो गाउने गजल ऐसले हास यो गयर मा आका जुन गजल अरो यह बरता ने भरते बहरते बह्रती बहुमा प्रभाप. इस सीतार पने स triggers on the city, also Azonis Cinthar and गायन Rank. Ano Matiram Batta, कौनल कर शुर हों पने साथियार बना सफियाली क केटी का सपनी राम्रव भगोहह को सफिया शुमाधूर को तूधूर हों Banduri अग्यू अग्यदम मिठ्षण गाउन मतिरा मत्याम भगोहा व neighborhood कोईली गजल गवनी, गित गवनी कोहाँ हो гाउनी, विले गवाख़। थ्मानी, जा, शच्याम मधिराम बर्ट। गवनी बर्च वक्वसा रिखूने रठंडी itself, यह चिरति नपाल। भीवायागर में 1937 में नेपाल आपाऊ पाइजा फ़ला है, 1937 में 28 में गए अनि तिया 24 बर्ष तिन चार बर्ष संस्कीद पड़े फिर फारशी पड़े अनि 2000 में नेपाल आई अर भीवायागर नेपाल में विवायागर आई सके पशी फारशी पड़ा छुटियो उनको अंग्रेजी को पुनी चेतरा भखा साइत्यकार शुरू का प्रारंबी की तरण का मोतिराम भट्टा लाग शान है तिया गए फेरी 1994 में नेपाल आयरा दर्बारी स्कूल में पड़े यह दर्बारी स्कूल पड़े उन्नाइश्यो पड़े उन्नाइश्यो पड़े शे दिना को लागी कालकाता गये एकशली फ्खेल भाय फेरी बाउन्ना माते मा दिना जान चुए फेंगा कलकाता जाता बिरामी परे बिसम्जवर बने चाहिए ठाईफाइड वाला अई बिराहिम परे दिना बहारं कारफांड़ आए तिछे बाता उन्कोचे मृत्यु भा प्रदय ना थे बाने मतिराम बट्ट यूरूप मा आउन सकने थे रहन तेस क्यारण एक अर्थमा नेपाली साहित्य का लागी बदारस को जुनतीर था हो तो एकदमे उपयोगीर आयो उनलाइज जुस्ते उनि चाहिए भारत मा रण लाँडा भारत जीवन शापाखना आपने मतिमंडली घठन गरी तो प्रूंगीर तो चियत क्मा था संगतँ उनलाइज श्भू अव्लाइज नेपाली शाहित्य कुछ प्रवधर्ण का लागी एकाम उपर फ़्छ का साहित्य क भारतेंदु हरिष्टांद्र जो हिंदी भाचा को उन्यन को लागी विकास को लागी अतना भारतेंदु हरिष्टांद्र लागी परिराइन का थे त्या क्या बनेंचा बनें समस्य पूर्तिगार्ण त्या चलंग थियो अब मतिराम भट्टा को बनी साहित्य तीर अब प्रतिवा संपन्ना बेर्थी थिये रुची थियो एक्षटी केप बने जबने त्या हिंदी को उसमा पुगे समस्य पूर्तिकारकमा पुगे और भारत यंदुले योटा समस्य दिये कपड़ा जलाक है अपने लगे आगता अपने अफने कपड़ा जला आगता अपने ये इसको लागी पहेलो मंति पूरा गर वने पंची हिंदी साहित्यकार अरकोपनी भीड़ती हो मतिराम भात्रता फुचे फुचे रिवाय सब बन्दा मतिराम दुरुखक उठा सब बन्दा पहले अईसा भी अकल देखा है कोई आपने यस तो अकल नभागा मैंचे बनी कोई देखा चाहिए तो हाल दिया कोपड़ा जलाके अप दस रुखम पूरसकार पन देरें सब बला जो ते बला है लुख ते बला है तो हमी तो खत्रा मन्जेरा चाहिए लुखक में आपने कौपड़ी एस्थ नेपाल कोई श्थिति नेपाल में कभी अरुकोच प्छन चुर्त इतियासे चाहिए ना उना नेपाली में पनि बीर पसीक्षिख शुब अ कृधा है करलों करें चब्सक्राइद के लंगे पहली आए अड़ में आयती आंड़ी आतीशिते लिती है जिए अज लिए यह नियुकिता क्याования मातिरह बतलआ ता भाई को करो भानुभक्त को जीवन चरित्र पर्दा थापाएंचा अनि उनलाई के लागो बने नेपाली में कभी छैनन मननाता हमरो भासा को बनी बेजातुने बने शन कभी बने अच्छो कभी ता प्रकाशन करना को लागी पत्री का प्रेस चाहिन थे बारत जीवन छापाकाना रामकिष पंत्र, काशिनाथ, रंगनाथ, चेच सिंह, तेज बाहदूर, इनलाई मिला यह उटा कभी मंडली खोले नेपाली नेपाली हरको कभी मंडली खोले तीने ही समस्य दे रहा अब कभी ता लेखने पर शापने नेपाली में पने कभी छन एरावा काश्फांड आको बेलामा रामाइड के तेहां कथे रूपन के पड़े को उनले सुने, सुने पचिए को कश को की बार खोजी गरते जाला बानुबख्त आचारिय को बने लागे पचिए त्यों खोजे उनले बाल कांडा बेटा आए बानुबख्त को अ उनले लागे ओ यह त्रो कभी शन नेपाल मा अवलिए परसार परसार गरनुपर साहनुबख्त भनाँ वनारश गर्ण तेही प्रेश बाता भारत जीवन चाहपा खाना बाता अरचालिसमा त्यों बाल कांडा चाहबा त्यों बाल कांडा जाबाए और यह त्रो क्यों रिखतो अने मतिराम बठा मा कभिटा लेखूं, मा अपनी ठुलो साहित्य को रचना बहा सा, बनने सोच बनाया रपो अगी बढ़े का बेश्च बनने था पाएंचा जुन भारतें दू अरिस्चंद्र को संगत लेपनी उलाई साहित्य प्रते भारशी संगीत को भारतें संगी अरिस्चंद्र नेपाली साहित्य खोजमा पनी उनको त्यु आती इतीरआ बाट लायो तो च्ताना आयो जारा परमणा फळा को सावित्य को भारत को बसाई हमरो नेपाली साहित्य क भिकास पनी क्षोग लागी से जही मोह पुले आ प законनी भूम हेली मती मंदली ना बना होएले कभी मंदली ख़ए उनले आपनों नाम राखने किसम को त्यो प्रियास्त उनले गरेनन त्यो बेला माँ नेपाल मा आई सके रहा है लश्विदत्त पंत नरदेप पंडे गोपिनात लोणी भजराज पंडे इनरु सम्मेलित युटा मंदली बनाए इव इवट मंदली किरास्त आयो, यहान आये था फेर इ यहान आये जाका त्यो उटाखए चाही चली रहा हुआ, त्यो मंदली दुमाति आंगधा नेपाली सहीत पर्गुरागुए यह अरको बनाए, यह अरको बनाए, बनाए सके यह पनी समस्य पूरती, यह शरी भारत तेंदु को त्यो आमिले कथा बने हुनिता, कपड़ा जलाके अपने लगे आगता, यह उले थुपड़ी पीछा यह दिये, कभी दागा, लेवलेव अउठीमा दिन्चो लावती मेले मे पूरा है करीक्राइकलप पूरा उरको ले पूरा पूराहे पीमतिराम भट्ट दोस दर्शन होईना, बुन्ड दर्शन, को त्यो लाइन का समालोचक थिये, भानुबक्त को बयान करें, उन्हेले पहले भानुबक्त अधिकभी हुन, महरत दिये, उन्हें योपने लेखाचन, भानुबक्त वनना अगारी पने केई कभी छन, तर अधिको अर्था पहलोग अर्था लाग तो अर्था नलिये पहलोग प्रतिनिदी कभी प्रतिनिदी कभी भानुबक्त अधिको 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 अधि तो भानुबक्ता बराबर को होंच, त्यो बंदा ठोल होने शाई ला, यह केस्तो चेता त्यो गरे, भानुबक्ता लाए आशु कभी हुन, बन्नीपनी शिद्धा गरे, कथी पए टुक्राहरू, कभी ताहरू, राठे, पचिका, कथी पए समिछ्य करले, कथी पए फुटकर क अभी ताहरू, भानुबक्ता को नवारा मतिराम के उनुपार्शा, भन्नी कुरूबनी गरे, तो लेखते ही जादा खेरी, उनला ही इस्तोगो बने रा, तरह अब त्यो तीर, अहली जुन प्रमार छाई न, अहली न न जाउं, तो मैं दसकाउं, दसकाउं देखी, पड़ी राखनु बाच, भानुपड़ाई राखनु बाच, आधी कभी पड़नु बाच, आधी कभी पड़ाउं बाच, नेपाली साहित्यको नस नाडी थाच, यती बहीरादा पनी, कदी पहले फेरी यो अनेकन टिप मड़ी गर्शन, आप भानुबक्ता प्रती लांचना लगाऊं छन, मोतिराम बटवाट पर ती प्रती पनी तेस्तो देखें छन, पानुबक्ता का कभी ता, अथब आ बानुबक्ता का कृति ने वे न, इस अपई चाहिए आप, केरे मोतिराम ले लेख दे पनी, पनी कुरा गर्शन, आई न, तो तरका छा, आर ले तरका देनु हो, हो की हो, तो गर्शन, तरह भानुबक्ता को राम आई ले मतिराम को कसेले बनिया चाहिए, तरह यवटा अनुमान विद्वान ले गर्शन, कि तो संपादन मतिराम बाटा, भाको होना सक्छन, अब और आर अरका को जीवनी, सपय अरकोले लेख देर, उसको बनने प्रतो मतिराम बाटाले, आपनों आधर्श यवटा कभी को, खोज खंतर गरे, जम्मा गरे, संपादन गरे, मिला आये वलान, तरह भानुबक्ता को भारता ब्रामाट को सेले बनिया, तो गरे उनले, तो योज उन चेतना समतिराम बाटा को, खोज अनुसंदान को चेतना, जीवनी आपनी लेखने चेतना, समालोचना गरने चेतना, प्रेस खलने चेतना उनले पत्री हापनी चलाये, गर्खा भारत जीवन, तिया आपनी बनारास में चपाये, नेपाल मा आए, खेरी अरगोची पुस्तकाल आये खले, पुस्तकाल आये खले, पढ़नू पर सा अर भनीन च देव समसेर को संगसे उनको रामर समन्द पनी थियो, उनी कभी थे ठुला, ते तरो चर्चित थे, उनी सभाविक पन थियो, और उनले ठुलो काम के गरे बने, त्या दुने फारशी नाटक करू, फारशी भासा का हिंदी का, अधिका दुन उर्दु का परचलान हुंतियो दर नेपाली चला हुनु पर्छा, नेपाली नाटक, हिंदी उर्दु चली राको बेला, तेसको भ्यालू बढ़े को बेला, भारती उस्ताद अरुलाई मत्त दिरे बेला, बिर समसेर काई पालामा पनी, क्लासिकल जुन गाउने भारती या ठुल ठुला कभी अरुन, गाय करलाई बलाई बिरिगांज मत्यों फुलो जलसा गरेको पाएंच तुप्रो सुन्चादी मत्यी हिरा पुरस्कारदे को संदर्वा उल्लेख पाएंच अनि अपनी दरबार मा पनी, बाईरा बारती या शास्त्रिय संगेत शिकावने अरुल्यार आपना हुस्न पढ़ि परसा युश्को उन्नों भयवने हामरे उन्नों उन्नों हुसी पहर आप उले अपना मंडली कैस्था चादश तु पषि मत्यी मंडली नाम दियो तो मत्यी मंडली बढ़एंच तु वा परसन गरें नहीं तो यहुटा तु स्कूलता बनाय के निरेशन भी निशीन पर कबि पेल यह ता बीर दाहरा में प्राफ़मिक क्याल में बीर धाहरा भक्ताज्टि भक्त इवक्त इस पछी भानुभक्त अरू आये वसंत सर्मा अरू आये तेहां इस भक्ति इलाई शाधन बनाईये क्ये को साधन तो बना संसार पारत अरुन भानुभक्त ले पुछ उस्भाण लेक्ड एक दिन नारद सत्यलोग पुगी गया, लोक को गरू हित बनी लोग को एदगर्ण को लाई कविता लेखिये, कविता को एदगर्ण कविता लेखिये, कविता को एदगर्ण भानुबक्त लेक वानुबक्त लेक वानुबक्त लेक वानुबक्त लेक वानुबक्त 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 सरिंगार की ध्रेया सूम भलाद की तक सीचलाी कि अधरी हो मुख्याध क सीचला खुछाः। पाईल में कम सीचला quello कि सहरा फ़ल्ध कातवी खännगार तोफुछी ऐसी करें। भीक दूत विप्र लंब श्रिंगार को आवड़ा ससक्त खंडक आवय मानिंछ गजल अर्मा को निर्मार गरी, गीत अर्को निर्मार को निर्मार गरी यह आपयिम महत पुर्ण आइ यह वुदा हुदा हुदाइपनी मति रां महा अन्य कथे भिषया लाए नम्हान ने बननि शोयम उनिले भानुबात गजरामायाण सपाया, विण आध्यात्मी गईनन, भक्ति लाइ बिरोदगार ने बनना सकी नए उनिसे सवयम गजराम मोक्षे लेखी, तो स्कारवर निए बनना सकी नए तो उनले जुन काम करें, सामाजिक संदर बखें तो तुटे लामाची विड नेपाली चीज प्रियोग गरनु पर बिड़ेशी चीज को परचलने कीना बढ़ेचा यहुटा गजल मा उनले लेखे काचान। कभीता और में यह तीज आहू देशानी अईले बढ़ रमाईलो लागे माले मतिराम भठलाई समझें। उनले यह तीज को वेलामा भखो यह ब्रता बसेरा एकदा बिरामी परने अवस्ता तो तेरा ते वेलामा संक्यत करें। यह तो नगर हाई। यह कुरोबनी संक्यत करें। सामाजिक संदर भट नेर्व नेपाली संस्क्रिकती महिमा भटां को लागे। गरे को कामोशा है। अब प्रिश खोले को कुआचाचाचाचाच पत्रीकाचाचाचाचाचाचाचाच हो अए आर पुृश्दक भटांगा। पुछन पाथन पाथन को लागी तो जुन मतिराम बट्टा ले गरे थी यह बड़ो महत तो पुड़ा सा और राउस मान छे थे बनने से के मतिराम बट्टा लागी तिसे ले तो उन्हें नेपाल साहिते का खास मोतिव बने अली कती बनुना इवड़ा ग्लेमरस बनाये क्या यह बड़ा रमाईद लागी समनला असन मान एकड़ाना सुंधरी थीन परदाफिर हो कुड़ा एकदम चर्चित एकदम रामरी एक़ती बने अन्ही अन्ही मतिराम बट्टा बने गवेटनाये तिन्हें गवेटरा बने पाथने पाषीं रशा तन्रों द्रय बनागी तो कभी ता को सरजाम मानने, रिष्टा को सरजाम मां, कभी यरू धनी उडनी हुनु पर्षा, देश-ढंसा अंतर भूलन शकने हुनु पर्षा, कभी यरू निक्ताशonne पर्षा हेँं नु उसको कोठा इवडा चितिक्कः परएका उनुपढ़ हो साथ कोठा मा टेबूल मेच अनि छेंस पालम कागज उनुपढ़ हो परए तो संशन्ता गयी चाहें बनी झांत कोंचा माझा हैं, तियु अअत्तर उनु पर सा एइना, तियो बनी धाया है, राखहे है को और को लिखने एला में, प्यरी Oreo सहांगी उनु पर सा अनु वाусी. मतिराम बट्टाले, त्यों कविता को सर्जा मा लेखे का जाने, अब यहले के देखाऊंचा बंदूंचा पाने, उनको त्यों कविता को योटा संपन्दता, योटा बसने ठाऊं, योटा लेखाई, यही न, सशकतो उनको लागी धेरेचो क चाएंचा, बन्ने कोरें मतिराम ब्यक्ता गारेको पाइन चांँ, मतिराम का कुने गजल से जाना यहले कंठाचा? है न, मतिराम बट्टका देखे गजल, अब जस्ते मला मतिराम बट्टको यहवडा मन परेको गजल को दुलाइन, भंचु अगी, तिमी आपही मालिक छो, सरकार पो किन चाहिए? किन चाहिए? गजल अब दर्बार पो किन चाहिए? यहवडात्यों तो मलाई, सबै बना मन परेको, गजल हो, मतिराम बट्टको, तेला ससक्त लाइओ, तीन शेर को गजल चाहिए, तिमी आपही मालिक भाईगयो, सरकार पो किन चाहिए? आणि मोती हार के नहो अरू हार पो किना चाहियो बनने गजल चाहिए और को चाहिए गजल जुनलाए गजल भर एकदम चर्चित छानी राम प्यारा राम प्यारा कोती वड़ा गजल मा काफिया चाहिए इसानाई उमेर देखी मन हर ना लागे इनाई सुन्दरी ले जुलूम गार ना लागे अब सुन्दरी को बयान गार रहा लेखिये को गजल चाहिए योचिन शक्ति बल्लावले गामनुपनी वाख चाहिए गजल बने एलबम में 50 साल में अब मति राम भठ्ट को तियो यो राम प्यारा था गजल नंबर एक बनेर संगीत चंद्रजय में शिर्षक दिये कोच तरह शेतु राम ले गाय काशन तियो पईलो गायक बनचन तो असले डिस्करे कर गर आयो मति राम भठ्ट को रचना पनी मत अने अने द्रिष्टी ले अब रह ले अपनी कभी आपनी ससकत गजल कार में नाठक बनारस मां पत्रिखा चलाऊनि नेपाल मा आर फेर और फेर और्कों पुस्ता खर शालाया के कर ले अनि मंटल गठन ँटनी उन्हिलो किसे राम पारशे लागना तो पनी सिन ठीकाऊनी प सबक्ते कभी का रूप मां, आमी पाऊशू हूं। तुटला मां, अनुसंदान, खोज अनुसंदान गर लगर किताब सपाऊने। ततरों सबक्ते को रूप मां, हमी ले मोतिरामभट ले पाऊशूं। बास्तम मा मतिराम भट्ट को प्रसम सा एक दीम गारे रा पुग ने कुरोपनी वहिना तो मेले यानेर मल ठेका जोड़छू ज़स्ते निपाले साइट्यलाई मजभूत बनाऊनक लागी जगलाई एक तमें तो गरविलू बनाऊनक लागी मतिराम लिए एती द्हारे विश्तार रप मा काम गर्यों ज़म तीस वर्शक गितों केट निवा केटोले जस सथ हो एक एक दमै तीस वर्शक हो मेर मा एती द्हारे मोधिराम मने मैं वतिखे हम गजल काली मतंतरे संहा HOL difer गजलका प्राणे ता बन दियो, उनको अन्य वैशिस्थ ता उनको विशेष ता उनको अन्य वैथतित्त्तु लाहे किना छेक जना आमे, आतौि ना छेकिन छेकेंचा जसते लागा, रातौि भायकों छेके को जसते होके होईना लेघा बेनाया नहीं आभी शुरम historा.. योठ अगुछ। परी कुस्त Boulderे questi राओ। गेरेल राओ॥ आअ चाए आउने पहिले जीवनिकार हने, गेरेल राओ आउने पहिले सहमार हनुनिन, ग lets ककोई थाओ, उन्ही पहीलो अनुसंदान करता हुन। तो खोज अनुसंदान गर्डा किताब ठापने बेखती हुन। तो थाुद। बनारा समत्यतरु मंडली बनारा समस्ययपूर्थी दियेर। नेपाली कभी आखो संख्या ब्रिद्धी गर्नको लागी परने बेखतीत्त हुन। नेपाल मी पुनी आह था काम गरे दरबार मा पुनी नेपाली वाद्टा भित्रालियो नेपाली मा गर्णों पर्षादे नी't Dad homework ये ती त्धुली मतिराम आत्त तु को Kids नेपाली स्ट All-I अब गाजल मा बस्त मा जून में गाजल कार और ले गजलकार अर्णी जासरी मतिराम बटला अगाणी लिया आचनी तो इस गजलकार को उठकुलो योगदान मानने पर्छा गजलकार अरू उद्धा इन्थे बने मले लागशा यो गजल मा पनी मतिराम समझीन थे रहां अहले गजलको मा हल्चा नेपाल में अधिकान धेरे किता भरू अहले बर्षक यान नियोबने गजल संग रहने शकी निश्किन चन्छन। यह तुरूपीडी भरूनना नवपुस्ता. नया पुस्ता पुरानूपुस्ता गजल को दाउड मा लागे को छ. तेले करता मतिराम पहलो गजलकार का रूपा इस्थाफिए चान उनियरो ले बहुत तो दियरा वगवान के रूपा परूँँगा शुईकार मतिराम पटाल अगारी बदार आपनों कलम चे चलाया का चन यो गजलकार को विशेश हो अब जीवनी का आरले पुन ता जीवनी के कि छोने प्मपर की अपना जार पूगे के हो 27 शारकार यो संप्रोनल पखुन पचलाय उजाजाओर वने गड़ू बढ़ाखुद थुल थुल थुला कारेकर मेरे उनियरो मतिराम भताक कर्ना अओमा थुल थुल थुला पुरश्कार महीना श्माल अटाना को पुरश्कार पुरशकार पत्रिकाया को एकार ना फॉरिया नägी सित्पान गार मोती जएनधी में बित्रण गारे होंंतियो यह के युप में काम बगए सहें सब देखांगी तली यारा तीर दे बिषे घिए नियंपाली भानु बाक्ता कोता अज्जा गजल को यो कार्ण माई उनले शुरुवाद गरे तेस्पाशी लाम समय सुशुकत अवर्स्थार रहे तर पच्छलो समय यहुटा पुनर जागरन को कार्शा तेस्पाइपन एक जना त्यो त्यो गजल लाई यो विश्तार गरन को लागी भूम गजल अईले हमी क्या चाहां गजल माई एक्दम धेरे विकास भाई रहे को चाहां मती राम भटले जुन बेला प्रारंब गरे उनले चाहें साब्दिक सम्रचना भणु टेक्स्ट पाठ वान चाहां पाठकी सम्रचना बंदा संगीत सम्रचना भट तेले बरता पक्रिये न गजल बहर मा उनुपर अबने क्लासिकल मान्यता हो तेस पछी दुदुपंक्ति को शेर होने प्रविदी तो पछी का मान चेले पक्रिये न सकेना उपेनरा बाद उले जिघर सम्म यवडा लाइन लियो तो बहनना पछारी दुदुपंक्ति को गजल बनेरा गीत लेखे और पछारी फेरी गजलको चेतना प्रारंब भचा हो बहर को चेतना प्रारंब में शुरू भःएनन अब अईले आर फेरी बाहर मा पनी गजल लेखनी यहाँ भनून फेरी अरकोद परमपराचे बशयो अक्षरीक संदमा धेरे गजल हरू नेपाली मा यो दोस्रो चरण मा उत्तरार्द चरण मा लेखिये अगे बाहर में पत्रार्द चरण में कौने चेस विसा पंद होरो कि फूष्टा में अगिल्यों पूष्टा त सरय चैंद हि नए पूष्टा उनों आरकोड़ो बाहर बोकाशन यो एवदा को बनृत है नुस्ता च्छा एकदमे सुखत समय छे र संतूस्चनक अवस्तास वासल को युव विस्तार पनी अवस्थे होने छे मुание क्तमिया बिलमे ऐस गीत्म चिंडरा घ्टमिया outcomes G advocates महां मौरने बया तिमी चाहे जो नायन वननु लां लॉगेट्व ख valley अरू कोई आऊन नायन ममरने बयला तिमी चाहे आऊनो तिमी आऊनो तिसे अना नायन वननु लॉग ख blurने लॉग शुच्छ यहां देशको सचिंता तिमी माया माया बंचे। कथी-कथी, अंतमा कुने यहुटा गजल अथवागीत बंदेनों सा हमें विदागोने बेला माशूं। यहुटा गजल मेरो प्रेमगीत तल्चित्र माशू। मत इसको दुई लाइन पर्शू। मत अलापत्राई पर्शू। तिमी नभायको बेला। मत अलापत्राई पर्शू, तिमी नभायको बेला। मत अलापत्राई पर्शू। तिमी नभाय को गेला दुनियाले पागलने भने पने मता तिम्रो तस्विर संगा कुरा गर्शु तिमी नभाय को गेला मता अलापत्राई पर्शु तिमी नभाय को गेला मुट्टु चल्ला चल्लाई मर्शु तिमी नभाय को गेला अजेव मात्यपुन समय फिलमें, संद्रवब माँ समय फिलमद फिल Champani नहीं, अगया हुआद दम आघन मेंटी दमेग से कामीत्रावतन हाँ कित्रा विशाल प्रतिभाह को बारे मां के चर्चाहरू गर्ना भाए एकदम खुछी छु नियारू प्रति तेस्टे आजब्भाव को मुखेर्ने देन पनी परेकल छा अगी आले पहले भन्नु वाय जगते ही संसार भरेका जो पिताहरू हुनुँँँँँँँँँँँँ इस्मरण करना चाहांगछु और जहां जून ठाओम मा अपुबनदा अग्रीम लाइ चाहिए आस्था स्रद्दा गरेन तो समाज धरासाई उने चीश्चिछु आपुबनदा अगारीका पुष्टा का स्रद्दा गराऊं उन्हेरेका रामरा काम लाई अबलंबन गराऊं नरामरा काम लाई, तो खिया लाएको भने मानू, एती भन्छु, मतिराम भट्टको जुन देन नेपाली साहित्य माँच, हामी माँ तेस्पारा खुलो, अईना, प्रेरणाय मिल्लू पर्छ दने माँच लाग्छ, उनले क्ये गरे, तेस्पारा मात्रे अलिकथी आमेले लीद अपनु लागी बन्दा, पनि नेपाली साहित्य और नेपाली भासा को शियवा उन्छ, भन्ने मठान दाशु, आमें तेस्पारा खुलो, अंदुरोद गर्शु रे विदा उन्छ, तेस्वें, आज एकसे संताउनों मोति जैंती, आनि बाभु को मुखेने दिन, यह वाने देगा नोला, नमस्कार.